Video में हम बात करने वाले हैं Australia women's T twenty Big Bash League का मैच जो कि खेला जाएगा Sydney Sixers versus Melbourne Renegades women's के बीच में। यहाँ पर Dream11 टीम आपको दिखाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत अच्छा लगेगा आपको ये वीडियो। इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। डायरेक्टली अब मैच के बारे में बात करते हैं। Sydney Sixers versus Melbourne Renegades match जो नंबर जो है 25 है। डब्ल्यू सी ए ग्राउंड जो है पर्थ के वेन्यू पे मैच होगा। सुबह में आठ बज के दस मिनट पे इसका जो है टाइमिंग है, यानी कि लाइनअप आउट हो जाएगी। डब्ल्यू सी ए ग्राउंड की अगर मैं बात करूं तो यहाँ के अगर आप देखोगे चार मैचेस अभी तक इस वेन्यू पे हुए हैं। एक ये मैच जो है बेलो स्कोर रहा है, बाकी सारे मैचेस जो है उसमें ठीक ठाक हमें जो है बैट देखने के लिए मिली है। बैट जो है यहाँ पर जनरली अगर आप देखोगे ना तो ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं, लेकिन इस सीजन अच्छी बैट देखने के लिए मिली है। हालांकि जो है यहाँ पे लो स्कोरिंग जो है वेन्यू रहता है, बॉलिंग को जो है सपोर्ट करती है, विकेट्स अच्छे गिरते हुए दिखते हैं, एवरेज स्कोर 130 रन के आसपास रहता है। चेसिंग करना एक अच्छा आइडियल ऑप्शन रहेगा, तो जो भी टीम टॉस वॉन करेगी वो फील्डिंग लेना जो है पसंद करेगी। वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, आपका एक लाइक चैनल को सपोर्ट करेगा, हमें मोटिवेशन मिलेगी। वेन्यू स्टैट्स की बात करें, टोटल जो है इकतीस टी ट्वेंटी मैचेस इस वेन्यू पे हुए हैं। बारह बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, उन्नीस बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एक सौ पैंतीस रन एवरेज स्कोर है, एक सौ निन्यानवे हाईएस्ट स्कोर है और चौरानवे रन यहाँ पर लोवेस्ट स्कोर है। इकतीस मैचेस में क्या हुआ है, इक्कीस बार एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर बना है। इसी से आप समझ सकते हो कि लो स्कोरिंग जो है मैच यहाँ पे रहते हैं। एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन के बीच में जो है छह बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में दो बार और एक सौ नब्बे से ऊपर का स्कोर यहाँ पर दो बार बना है। इस सीजन इस वेन्यू पर जो है टोटल चार मैचेस खेले गए हैं। तीन नवंबर को दो मैचेस खेले गए थे और इकतीस अक्टूबर और जो है पच्चीस अक्टूबर को यहाँ पर मैचेस खेले गए थे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमने स्कोर कार्ड पूरा लिखा हुआ है कि किस टीम ने जो है कितना किया हुआ है। यहाँ पर सिडनी सिक्सर्स ने एक ये मैच खेला है और एक ये मैच खेला है। रेनेगेड्स की टीम ने जो है एक मैच खेला है, यानी कि दो मैचेस यहाँ पर जो है सिडनी सिक्सर्स की टीम ने खेले हैं और एक मैच जो है रेनेगेड्स की टीम ने खेला हुआ है। अब हेड टू हेड की रिकॉर्ड की अगर हम बात करें, टोटल जो है सोलह टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं सिडनी सिक्सर्स और मेलबर्न रेनेगेड्स के बीच में। दस बार सिडनी सिक्सर्स की टीम ने विन किया है और छह बार रेनेगेड्स की टीम ने विन किया है। इनके बीच में लास्ट ईयर दो मैचेस हुए थे, एक मैच अबंडेड हो गया था, सॉरी नो रिजल्ट रहा था, और एक मैच जो है सिडनी सिक्सर्स की टीम ने विन किया था। दो हज़ार इक्कीस में इन दोनों ही टीम के बीच में दो मैचेस हुए थे, दोनों मैच जो है रेनेगेड्स की टीम ने जो है विन किए थे। हेड टू हेड में वैसे तो यहाँ पे फेवरेट रहने वाली है सिडनी सिक्सर्स, और वैसे भी अगर आप देखोगे तो दोनों ही टीम लगभग इक्वल पोजीशन पे है। मेलबर्न रेनेगेड्स ने इस टूर्नामेंट में अभी तक जो है छह मैचेस खेले हैं, सिर्फ एक मैच विन किया है, पॉइंट्स टेबल में सातवें पोजीशन पे है। सिडनी सिक्सर्स की टीम ने भी पांच मैचेस खेले हैं, लास्ट ईयर की रनर अप टीम रही थी, बहुत अच्छा खेली थी लास्ट ईयर, लेकिन अभी तक पांच मैचेस खेले हैं, सिर्फ एक मैच विन किया है। दोनों ही टीम के लास्ट आप फाइव मैचेस यहां पर देख सकते हो, बहुत बहुत ही जो है बुरी पोजीशन से दोनों ही टीम गुजर गुजर रही है।
अब अगर बात की जाए यहाँ पर प्लेइंग इलेवन की, सबसे पहले सिडनी सिक्सर्स की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। सूजी बेट्स के साथ में आपको अलीशा पेरी ओपन करते हुए मिलेंगी, वन डाउन पे अलीशा गार्डनर है, उसके बाद इरिन बर्न्स है, सी ट्रॉयन है, मटिलिया ब्राउन है, एम क्रिमांचल है, कैटी पीले हैं, केट पीटरसन है, लेंसी स्मिथ है, लॉरेन चिटल है। ये सिडनी सिक्सर्स वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल भी साइड में हमने लिखा हुआ है तो वो भी आप पढ़ सकते हो। मेलबर्न रेनेगेड्स की अगर हम बात करें, टेनी वेरमाउंट के साथ में हेली मैथ्यूज आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी, वन डाउन पे काउंटी वेब है, उसके बाद हरमनप्रीत कौर है, जॉर्जिया वेरहम है, जी प्रेस्टवीज है, सारा कोटी है, जे डूली है, ईमा डी ब्राउच है, उसके बाद ईमा हेवार्ड है और सारा किंडली है। बॉलिंग से ये थोड़ी सी कमजोर टीम जो है नजर आती है। सारा कोटी एकमात्र जो है और जॉर्जिया वेरहम इनकी तरफ से अच्छी जो है बॉलर्स आप बोल सकते हो। लेकिन ओवरऑल अगर मैं बात करूँ ना तो रेनेगेड्स की टीम और सिक्सर्स की टीम दोनों ही टीम आप जो है एक्सपेक्टेड यहाँ पे नहीं कर सकते कि कौन सी टीम विन करने वाली है, क्योंकि दोनों ही टीम में स्टार प्लेयर्स भरे हुए हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे अलीशा पेरी हो गई, गार्डनर हो गई, सी ट्रॉयन हो गई, मटिलिया ब्राउन हो गई, ये अच्छे अच्छे प्लेयर्स यहाँ पे, लेंसी स्मिथ, लॉरेन चिटल, अच्छे अच्छे प्लेयर्स जो है भरे हुए हैं सिडनी सिक्सर्स की टीम में। मेलबर्न रेनेगेड्स में बात करें, बेडमाउंट हो गई, हेली मैथ्यूज हो गई, हरमनप्रीत कौर हो गई, जॉर्जिया वेरहम हो गई, सारा कोट्टी हो गई, तो बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स दोनों ही टीम में भरे हुए हैं। वैसे मेरी प्रेडिक्शन कर रही है कि यहाँ पर सिडनी सिक्सर्स की टीम जो है ये वाला मैच निकाल ले जाएगी। अब प्लेयर के स्टैट्स की बात करते हैं। सूजी बेट्स बहुत ही बेकार फॉर्म से चल रही हैं। अलीशा पेरी भी कुछ मैचेस में अच्छा कर रही थी, बैक टू बैक दो फिफ्टी मारी, लास्ट मैच में चौदह रन पे आउट हुई। वैसे हेड टू हेड में भाई 71 का एवरेज है, तो हेड टू हेड में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है और वेन्यू पर भी एवरेज आप देख सकते हो ग्यारह मैचेस में तीन सौ छह रन और एक सौ ग्यारह की एवरेज है। गार्डनर हमेशा से अच्छा परफॉर्म करती हैं, तीन विकेट यहाँ पे निकाले, दो विकेट यहाँ पे, दो विकेट यहाँ पे, दो विकेट यहाँ पे, दो विकेट यहाँ पे, तो गुच्छों में जो है विकेट ले रही हैं, दो दो विकेट, तीन तीन विकेट ले रही हैं और टीम को जरूरत पड़ेगी तो रन भी करके दे सकती हैं। सीवीसी के लिए one of the best option रहने वाली हैं। इरिन बर्न्स से जो है काफ़ी उम्मीद थी लोगों को, लेकिन ये जो है अगर आप देखोगे रिसेंट फॉर्म बहुत ही पुअर आप जो है इनका बोल सकते हो। सी ट्रॉयन एज यूजुअल जैसे कि टीम को जरूरत पड़ रही है वो परफॉर्म कर रही है, नो डाउट बढ़िया प्लेयर है, अपनी टीम में आपको रखना चाहिए। मेटेलिया ब्राउन ने भी लास्ट मैच में जो है बत्तीस किया, यहाँ पर पैंतीस किया है, तेईस किया है। टीम को जब जरूरत पड़ रही है तो स्कोर भी कर रही हैं और विकेट्स भी अगर आप देखोगे तो लेके जा रही हैं। हालांकि लास्ट मैच में इनको विकेट नहीं मिला था। इनकी तरफ से बाकी कुछ खास नहीं है। यहाँ पर जो है जरूर से लॉरेन चीटल विकेट्स ले रही हैं, अगर आप देखोगे कंसिस्टेंट प्लेयर में तो विकेट्स निकाल रही हैं। ये लास्ट मैच की जो है इनकी पूरी बॉलिंग डिटेल्स है। इन्होंने टोटल जो है सिडनी सिक्सर्स वुमेन्स की टीम ने सात बॉलर जो है यूज किए थे। किसने कौन सा ओवर डाला था वो भी आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। मेलबर्न रेनेगेड्स की अगर हम बात करें, बेन माउंट जीरो पे लास्ट मैच में आउट हुई, उसके पहले डिसेंट सा स्कोर जो है जरूर से की है। और हेली मैथ्यूज अगर आप देखोगे तो ये मैच बेकार इनका गया, बाकी सारे मैचेस में ओवरऑल अच्छी परफॉर्मेंस दी है। लास्ट मैच में भी जो है इकतीस रन इन्होंने किए हुए हैं।
सी वेब अपने दिन पे बहुत अच्छा करके आपको दे सकती है, जरूर से ट्राई करिएगा। हरमनप्रीत कौर कमाल कर रही हैं, हर मैच में अगर आप देखोगे तो बैट बॉल दोनों से कमाल कर रही हैं, एडवांटेज जा रहा है। हालांकि लास्ट मैच में जो है इन्होंने अगर आप देखोगे बॉलिंग जो है कराई थी सिर्फ एक ओवर, ज़्यादा ओवर्स नहीं डाल रही हैं। ये लास्ट मैच की जो है मेलबर्न रेनेगेड्स वोमेन्स की पूरी बॉलिंग डिटेल्स है, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कौन से प्लेयर ने जो है कब ओवर किया है। और यहाँ पर आपको ये भी आइडिया लगेगा कि कौन से प्लेयर जो है स्कोर कर रही है, जैसे कि गोरिया गोर्जिया वेरहम चौवालीस रन, पच्चीस रन, तीस रन, सैंतालीस रन, छत्तीस रन, तो ये स्कोर भी कर रही हैं और विकेट टेकिंग भी ऑप्शन है, तो ज़रूर से अपनी टीम में रखिएगा। अभी हम जब Dream11 की टीम बनाएंगे तो आपको बताएंगे कौन कौन से बढ़िया प्लेयर्स हैं जो आपको अपनी टीम में रखने चाहिए। अब टॉप पिक्स की बात कर लेते हैं। Ellyse Perry, Harmanpreet Kaur, Gardner, Hayley Matthews, C Tryon, Ben Mount, Matilda Brown, Georgia Wareham, ये जो आठ प्लेयर मैंने आपको बताए हैं ना, ये अपनी मैक्सिमम ग्रैंड लीग की टीम्स में, स्मॉल लीग की टीम्स में रखना भाई बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं। स्मॉल लीग में सीवीसी की अगर मैं बात करूं, Ellyse Perry, Harmanpreet Kaur, Alicia Gardner और हेली मैथ्यूज, ये चार पर ही आपको जो है जाना चाहिए, इन्हीं में सीवीसी जाओ। स्पेशली यहाँ पर जो है गार्डनर और जो है हेली मैथ्यूज, इनको सीवीसी करो स्मॉल लीग में, क्योंकि मोस्टली लोग इन्हीं को सीवीसी करके लेके आएंगे। ग्रैंड लीग में अगर आप जा रहे हो, सी ट्रोयन, टेनी बेनमाउंट, मेटेलिया ब्राउन और गोर्जिया वेरहम, ये चार वन ऑफ द बेस्ट आपको ऑप्शन मिलती है ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल पिक्स के लिए। सीवीसी इनके साथ में जाओ, ग्रैंड लीग की टीम आप बनाओ तो ग्रैंड लीग की टीम में इनको जरूर से ट्राई करना, बहुत अच्छी जो है ऑप्शन रहने वाली है। सिडनी सिक्सर्स वोमेन्स की पूरी फुल स्कोर डिटेल है, मेलबर्न रेनेगेड्स वोमेन्स की पूरी फुल स्कोर डिटेल है, तो दोनों ही टीम की आप यहाँ पे स्कोर डिटेल भी देख सकते हैं। और गाइज Telegram Channel पर मैं अपडेट आपको करूंगा, Telegram Channel पर आपको जो है टीम्स देखने के लिए मिलेंगी, तो Telegram Channel आप जरूर से ज्वाइन करिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है लिंक डाल रखी है Telegram Channel की। Dream11 पे चलते हैं, जहां पे अपनी हम टीम रेडी कर लेते हैं सिडनी सिक्सर्स और मेलबर्न रेनेगेड्स की। एक एक प्लेयर के बारे में आपको बता रहा हूं, ध्यान से देखकर जो है देखिएगा और सुनिएगा। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको जे डूली, कैटी पीले दो ऑप्शन मिलती है। नो डाउट जे डूली बढ़िया ऑप्शन रहने वाली है, इनको ही अपनी टीम में लेके जाओ। पेरी, हरमनप्रीत कौर और टेनी बेनमाउंट, और साथ ही साथ यहाँ पे यार सी जो है वेब, काउंटी वेब और सूजी बेट्स, इन दोनों में से किसी एक को या फिर एरिन बर्न्स को ले सकते हो। बर्न्स के साथ में ये एडवांटेज आएगा कि ये बॉलिंग कर रही हैं, तो ये एक एडवांटेज रहेगा इनके साथ में। Hayley Matthews, Gardner, C Tryon, Georgia Wareham और मेटेलिया ब्राउन, ये पांच प्लेयर तो डायरेक्टली मेरी टीम में आने वाली हैं। इसमें से आप सी ट्रोयन को जो है कुछ टीमों में अपनी निकाल सकते हो और मेटेलिया ब्राउन को अपनी टीम से जो है आप निकाल सकते हो। सारा कोटी हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगी। लॉरेन चीटल जो है विकेट निकाल रही हैं, इसलिए अपनी टीम में मैंने रखा है, बढ़िया ऑप्शन रहने वाली है। वैसे आप लेंसी स्मिथ को ग्रैंड लीग की टीम में मेरे भाई ट्राई कर लेना, गुच्छों में विकेट निकाल के आपको दे सकती है। गोर्जिया प्रेस्टबीज के साथ में भी जो है सेम कंडीशन अप्लाई होती है कि ये भी जो है गुच्छों में आपको विकेट निकाल के दे सकती हैं।
सीबीसी की बात करें, नो डाउट गार्डनर मेरी यहाँ पर जो है कैप्टन रहने वाली हैं, हेली मैथ्यूज वाइस कैप्टन रहने वाली हैं। आप यहाँ पर हेली मैथ्यूज को जो है कैप्टनसी दे सकते हो और वाइस कैप्टनसी जो है गार्डनर के साथ में भी जा सकते हो। अब बात करते हैं टीम प्रीव्यू की। गाइस अगर टीम प्रीव्यू की बात की जाए, इस टीम में आप देखोगे सिडनी सिक्सर्स के मैंने पाँच प्लेयर लिए हैं, मेलबर्न रेनेगेड्स के मैंने छः प्लेयर लिए हैं। हरमनप्रीत कौर, इनको भी आप जो है रख सकते हो क्योंकि बैट बॉल दोनों कर रही हैं, तगड़ी पावर हिटर बैटर हैं, India टीम की कैप्टन है। जेड वुली को लिया है, अलीशा पेरी हमारी टीम में, टेनेबर माउंट है, हरमनप्रीत कौर है, हेली मैथ्यूज है, सी ट्रॉयन है, गोर्जिया बेरहम है, मटेलिया ब्राउन है, अलीशा गार्डनर है, सारा कोटी है और लॉरेन चिटल है। टीम काफ़ी अच्छी और बैलेंस टीम लग रही है। गार्डनर को मैंने कैप्टनसी दी है और हेली मैथ्यूज को वाइस कैप्टनसी दी है। पूरा लगभग गेम रहने वाला है सीबीसी का, तो सीबीसी आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि गाइज अपने जो है हिसाब से सीबीसी जो है सेलेक्ट करना। बाकी यहाँ पे ऑलरेडी आपको ऑप्शन बता दिया है, मेटेलिया ब्राउन, सी ट्रॉयन में से किसी को भी आप ड्रॉप करके सूजी बेट्स वगैरह को जो है आप अपनी टीम में रख सकते हो। उम्मीद करते हैं वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। दोस्त अगर वीडियो पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे आप पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन आएगा उसको जरूर से प्रेस कर देना। बेल आइकन प्रेस करने का फ़ायदा आपको ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। चैनल को ऐसे ही देखते रहें, सपोर्ट करते रहें। मिलता हूं आपको अगले वीडियो में।